जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, जो बृहस्पति ग्रह अभी तक प्रफुल्लित होकर आप सभी को, विभिन्न राशि वालों को, यानी एरीज से लेकर पाइसेस राशि वालों को और मेष राशि से लेकर मीन राशि वाले सभी व्यक्तियों को विभिन्न प्रकार से अपना आशीर्वाद प्रदान कर रहे थे, वो बृहस्पति ग्रह आज 7 मई 2024 मंगलवार के दिन सात बजकर तैतालीस मिनट जैसे ही शाम का समय होगा वो अस्त हो जाएंगे। और उनका जो ये अस्त बने रहने का जो समय होगा वो 6 जून 2024 बृहस्पतिवार के दिन सुबह चार बजकर इकतालीस मिनट तक वो निरंतर अस्त रहेंगे। यानी इस 30 दिन की अवधि के दौरान बृहस्पति देवता अस्त रहेंगे। और बृहस्पति ग्रह का अस्त होना किस प्रकार से प्रभावित करेगा, आज इस ग्रह गोचर की व्याख्या करने के लिए बृहस्पति ग्रह अस्त हो रहे हैं, मैं गुरु रजनीश ऋषि स्वामी राज ऋषि के साथ शनि पीठ मंदिर सोलह बटा चौबीस ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली में प्रस्तुत हुआ हूं। तो जो बृहस्पति ग्रह अस्त हो रहे थे उस समय आसमान में जो ग्रहों की स्थिति थी, मैं सबसे पहले उसकी व्याख्या करता हूं। वृश्चिक राशि उदय हो रही थी आसमान में। कुंभ राशि में शनि महाराज अपने ही घर में विराजमान, बुध ग्रह, मंगल ग्रह और राहु ग्रह मीन राशि में विराजमान थे। सूर्य ग्रह, शुक्र ग्रह और चंद्र ग्रह ये मेष राशि में विराजमान थे। बृहस्पति ग्रह वृषभ राशि में विराजमान थे और केतु महाराज कन्या राशि में विराजमान थे। मैं उन सभी लोगों से जो शनि पीठ मंदिर का ये जो चैनल है जिसका नाम गुरु रजनीश ऋषि है, इस चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो भगवान शनिदेव भी प्रसन्न और आप भी प्रसन्न। और इसके साथ साथ मैं उन सभी लोगों को जिनका आज जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है या उनके जीवन का अन्य कोई महत्वपूर्ण दिन है, उन सभी लोगों को अपनी तरफ से, स्वामी राज ऋषि की तरफ से और इस शनि पीठ मंदिर के पीठाधीश भगवान शनिदेव की तरफ से आप सभी को आपके जीवन में सुख, शांति और सौभाग्य के लिए शुभ कामनाएं प्रदान करता हूं, आशीर्वाद प्रदान करता हूं कि आप निरंतर तरक्की और उन्नति के मार्ग पर अग्रसरित होते रहें। और जब भी कोई परेशानी का अवसर आए तो बिना किसी झिझक के स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर मुझसे या स्वामी राज ऋषि से संपर्क कर सकते हैं।
जय शनिदेव। मैं रामपाल फरीदाबाद से। रजनीश ऋषि जी से मैं एक साल पहले मिला था 2021 के आसपास। मैंने उनसे अंगूठियां ली थी, फिर काफी मुझे फायदा हुआ। मेरी केमिस्ट की दुकान है, अब मैं गेस्ट हाउस भी खोलने जा रहा हूँ। अब किसी कारणवश वो अंगूठी टूट गई, जो मुझे परेशानी बढ़ी। फिर मैंने दोबारा उनसे संपर्क किया, उन्होंने जो है मुझे फिर बताया, मेरा काम अच्छा चल रहा था। अब फिर दोबारा से मैं उनसे अंगूठी लेने जा रहा हूँ। जय शनिदेव।
बात करूंगा मैं मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के बारे में, यानी Gemini ज़ोडिएक साइन की अगर हम बात करते हैं तो Gemini ज़ोडिएक साइन वाले ये बृहस्पति ग्रह जो अस्त होने जा रहे हैं वो आपका ट्वेल्थ हाउस है, आपके खर्चे वाला हाउस है, तो आपकी खर्चे की अधिकता को रोक लेंगे। आप जो धर्म कर्म से संबंधित कर्म कर रहे थे वो भी रोक देंगे, रुक जाएंगे। तो निश्चित रूप से ऐसे होने से आपको थोड़ा मानसिक रूप से तो जो धर्म से जुड़े हुए लोग हैं उनको तो निश्चित रूप से प्रभाव पड़ेगा, किंतु अनावश्यक खर्चे हो रहे थे वहां पर रुकना, और आपको जो बीमारी हो रही थी लीवर से संबंधित उस पर अटैक होना निश्चित रूप से आपको यहां पर लाभ प्रदान करता है। या आपके लिए हानि का सबब कम है, लाभ का सबब ज्यादा है कि आपके खर्चों में अचानक से रुकावट आ जाएगी, जो अनावश्यक खर्चे हो रहे थे वो एकदम रुकावट आ जाएगी। यहाँ से बैठ के तो ऐश्वर्य देते ही नहीं है। अगर आपके ट्वेल्थ हाउस में बैठे हैं तो बृहस्पति देवता यहाँ से तो आपको ऐश्वर्य देने वाले नहीं है। तो बृहस्पति देवता का अस्त होना आपके लिए कोई परेशानी वाली बात विशेष रूप से नहीं है। धर्म कर्म से जुड़े रहें, भगवान में अटूट विश्वास रखें, यही सबसे बड़ा सत्य है। इसके साथ ही वो सभी लोग जो शादी योग्य हो गए हैं और अपनी शादी के लिए अपना शादी का बायोडाटा बनाना चाहते हैं, या उनके माँ-बाप उनके लिए शादी का बायोडाटा बनाना चाहते हैं, या उनके भाई बहन उनके लिए बायोडाटा बनाना चाहते हैं, तो ऐसी सभी लोगों के लिए हमारे शनि पीठ मंदिर की एक वेबसाइट नई लॉन्च हुई है। उसका नाम है W W W dot marriage biodata dot A double P app. तो इस वेबसाइट पर जाकर आप अपना शादी से संबंधित एक खूबसूरत सा बायोडाटा बना सकते हैं और उसे अपने संबंधित लोगों पर में भेजकर, संबंधित कम्युनिटी में भेजकर उन लोगों को इंप्रेस कर सकते हैं और यथा योग्य अच्छे से अच्छा जीवन साथी प्राप्त कर सकते हैं। जय शनिदेव।